अगर आपकी एज 13 से 20 ईयर है तो ये वीडियो आपके लिए है, लेकिन अगर आप 25 के भी हो तब भी आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। आपने अक्सर ये बात किसी न किसी से जरूर सुनी होगी कि अभी तो तुम्हारी टीन एज है, तुम बच्चे हो, पूरी जिंदगी बाकी पड़ी है, मजे करो, इतनी टेंशन मत लो, लाइफ में सब कुछ टाइम आने पर अपने आप मिल जाता है। सॉरी दोस्तों, लेकिन ये सब बकवास है, सच कुछ और है। मुझे ये पछतावा हमेशा रहेगा कि काश मुझे ये सारी बातें अपनी टीन एज में पता होती। Be comfortable being alone. आपको बचाने कोई नहीं आने वाला, ना आपके पेरेंट्स, ना आपके टीचर और ना ही आपके दोस्त। अगर आप लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हो तो आपको अकेले ही लड़ना होगा। आप अभी जिस हालत में हो आपको उसे पूरी तरह एक्सेप्ट करना होगा, चाहे वो कितनी भी बुरी क्यों ना हो। और आपको ये समझना होगा कि सिर्फ आप ही अपनी इस हालत को सुधार सकते हो, कोई और नहीं आने वाला। Take more life experiences. मेरी टीन एज का सबसे बड़ा रिग्रेट यही रहेगा कि मैंने ज्यादा एक्सपीरियंसेस नहीं लिए। एक्सपीरियंस लेने का मतलब है जो आपका मन कर रहा है वो करके देखना। और दोस्तों इसका सबसे अच्छा तरीका है ज्यादा से ज्यादा ट्रैवल करना, क्योंकि जब आप ट्रैवल करते हो अकेले या फिर अपने दोस्तों के साथ तो आपको काफी सारे एक्सपीरियंसेस मिलते हैं, कई चीजें सीखने को मिलती हैं जो आगे चलकर आपकी लाइफ में बहुत काम आती हैं। अगर आज टीनेजर्स में देखें तो उनके अंदर एक्सपीरियंसेस मिसिंग होते हैं, क्योंकि आपका ज्यादातर टाइम घर बैठकर गेम खेलने, रील देखने या फिर वेब सीरीज देखने में ही जाता है। Read more books. आपको अपने स्कूल या कॉलेज की बुक्स के साथ साथ और भी किताबें पढ़नी चाहिए जिनमें दुनिया भर के महान लोगों ने अपनी पूरी लाइफ का पूरा निचोड़ डाला हुआ है। फिर चाहे वो किसी की बायोग्राफी हो, कोई सेल्फ हेल्प बुक हो या फिर फाइनेंस से रिलेटेड हो। आप जितनी ज्यादा किताबें पढ़ते हो आप आम लोगों से उतना ही आगे बढ़ते चले जाते हो। Never indulge in street fights. आपके स्कूल में बहुत से ऐसे बेवकूफ होंगे जो जबरदस्ती किसी से भी लड़ने के लिए सिचुएशन बनाते रहते होंगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये लोग ना तो पढ़ाई में अच्छे होते हैं, ना इनके पास कोई स्किल होती है और ना ही ये खेल कूद में अच्छे होते हैं। तो इनके पास सोर्स ऑफ अटेंशन का एक ही तरीका होता है, वो होता है लड़ाई करके जीतना। और इस टाइप के लोगों की एक और गलतफहमी होती है कि लड़ाई करने वाले लड़कों से लड़कियां इंप्रेस होती हैं, इसलिए हर किसी से हाथापाई करने के लिए तैयार रहते हैं। लेकिन इनको पता नहीं है कि इन झगड़ों के नतीजे क्या हो सकते हैं। आप इमेजिन करो, आपको किसी ने कुछ बुरा बोल दिया और आपने गुस्से में उसकी पिटाई कर दी। अब कुछ दिन बाद आप अकेले कहीं से जा रहे थे और 10 लोग आते हैं और तुमको बुरी तरह लाठी डंडों और हथियारों से घायल कर देते हैं और इसमें आपको इतनी गंभीर चोटें आ जाती हैं कि आपको पूरी लाइफ ऐसी नाक और ऐसी आंख के साथ रहना पड़ता है। आप पूरी लाइफ लोगों को क्या जवाब दोगे? क्या आप ये बोलोगे कि गली के छपरियों के साथ लड़ाई में आपने अपनी नाक गंवा दी? दोस्तों असलियत में एक ताकतवर इंसान वही है जो अपनी भावनाओं को कंट्रोल कर पाए, वो ये फैसला कर पाए कि उसे कब लड़ना है और कब नहीं। आप हमेशा यही कोशिश करो कि मूर्खों को इग्नोर करो और इनकी बातों को दिल पर मत लो और लड़ाई झगड़े से दूर ही रहो। आपके हर छोटे बड़े फैसले का कोई ना कोई नतीजा जरूर होता है, फिर चाहे वो नतीजा अच्छा हो या फिर बुरा। इसलिए आपको हर कदम सोच समझ कर ही उठाना चाहिए। जैसे मैं अगर सुबह उठता हूँ और उठते ही मैंने अपना फोन लिया और Instagram पर स्क्रॉलिंग करने लग गया और स्क्रॉल करते करते कब 2 घंटे बीत गए मुझे पता ही नहीं चला। कहने को तो ये बहुत छोटी सी बात है, लेकिन इससे मुझे नुकसान कितना हुआ उसकी भरपाई कभी भी नहीं हो सकती। मेरी लाइफ के 2 घंटे, मेरी मेंटल हेल्थ, मेरी आंखों को नुकसान और पूरे दिन दिमाग में वही घूमता रहेगा जो मैंने सुबह सुबह रील्स में देखा है। इसीलिए आपको अपना हर फैसला सोच समझ कर ही लेना चाहिए, क्योंकि इसका कोई ना कोई नतीजा जरूर निकलता है। Never be afraid to fail.
अगर आपको अपनी लाइफ में सफल होना है तो आपको फेल होने का डर अपने दिमाग से हमेशा के लिए निकालना पड़ेगा, क्योंकि आप जो भी सक्सेसफुल लोग आज दुनिया में देखते हो वो हजारों बार फेल होने के बाद वहां तक पहुंचे हैं। कोई भी बिजनेसमैन कई बार फेल होने के बाद किसी बिजनेस में सफल हो पाता है। कोई वैज्ञानिक कई बार फेल होने के बाद किसी आविष्कार को कर पाता है। इसलिए अगर आप लगातार फेल हो रहे हो तो ये आपके लिए खुशखबरी है कि आप एक दिन दुनिया के सफल लोगों में शामिल हो जाओगे। Don't waste your parents money. आपको कभी भी अपने माँ बाप के पैसे पर अपने शौक पूरे नहीं करने चाहिए और ना ही फालतू की चीजों में उनके पैसे बर्बाद करने चाहिए। आप अपने स्कूल या कॉलेज में देखते होंगे कि बहुत से स्टूडेंट महंगी महंगी बाइक्स या कार लेकर आते हैं और ऐसे दिखाते हैं जैसे वो बहुत ज़्यादा अमीर हैं, जबकि उनके पास खुद का कुछ भी नहीं है, सब पापा के पैसों का है। तो दोस्तों आपको ये सब कभी नहीं करना है, आपको अपने शौक अपने पैसों पर ही पूरे करने चाहिए। तो ये थी कुछ बातें जो आपसे शेयर करना जरूरी था। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में।